AICTE approved internship और ट्रेनिंग प्रोग्राम दोस्तों आज हमारे पास अवेलेबल है और ये काफी सही प्रोग्राम होने वाला है। अगर आपको इंटरेस्ट है प्रोग्रामिंग में, आपको इंटरेस्ट है सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में और आप फुल स्टैक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट वाली स्किल को सीखना चाहते हो और प्रैक्टिकली इसको अप्लाई करना चाहते हो, तो यार ये अपॉर्चुनिटी आपके लिए काफी बढ़िया हो सकती है, जहां पर कि आप रियल वर्ल्ड के प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहे होगे। आपको यहाँ पर पहले एक ट्रेनिंग दी जाएगी, उस ट्रेनिंग में आप पढ़ रहे होगे, काम कर रहे होगे, सीख रहे होगे। उसके बाद अगर आप सक्सेसफुल रहते हो तो आपको एक और ज्यादा बढ़िया अपॉर्चुनिटी जो कि रियल वर्ल्ड की एप्लीकेशन आप बना रहे होगे, वहां पर आपको एक semester wide complete training program में एनरोल करवाया जाएगा और ये पूरा ही प्रोसेस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहने वाला है। तो पूरी डिटेल समझ लेते हैं, जान लेते हैं कि क्या रिक्वायरमेंट है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, साथ ही में आपको और क्या चीजों के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, आपको क्या पता होना चाहिए इस प्रोग्राम में एनरोल करवाने से पहले। जितनी भी सारी डिटेल्स हैं इनको हम बिल्कुल डीप में कवर करेंगे। सो हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. Continue करते हैं इस वीडियो के साथ। और दोस्तों अब मैं आपको एक स्क्रीन शो कर देता हूं जहां पर कि इस पर्टिकुलर प्रोग्राम के बारे में सारी डिटेल्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। तो यहाँ पर सबसे पहले लिखा है GDC software engineering fellowship. So दोस्तों इस प्रोग्राम का नाम ये दिया गया है और राइट टॉप कॉर्नर में आप देख सकते हो AICTE का आपको लोगो देखने के लिए मिल जाएगा, because it is completely supported by AICTE और इसके साथ कुछ और सपोर्टर्स भी हैं, बट आपको यहाँ पर एक काफी ज्यादा बिलीफ देखने के लिए मिल जाता है। Because आपको पता है AICTE काफी सही चीज हो जाती है अगर इसका सर्टिफिकेट आपको मिल जाता है और इसका बिलीफ और इसका ट्रस्ट काफी ज्यादा है इंडिया में। तो दोस्तों अब हम समझते हैं कि इस प्रोग्राम में एनरोल करवाने के लिए आपको क्या पता होना चाहिए, आपकी क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। सो दोस्तों सबसे पहली बात आती है कि किस तरह का प्रोग्राम है। ये एक industry led advance programming training for students है। दोस्तों यहाँ पर आपको एडवांस लेवल की प्रोग्रामिंग ट्रेनिंग मिलने वाली है। मतलब अगर आपको इंटरेस्ट है, आपको पसंद है प्रोग्रामिंग करना, बढ़िया बढ़िया कोड लिखते हो, तो ये प्रोग्राम आपके लिए काफी अमेजिंग प्रोग्राम रह सकता है। सेकेंड चीज आती है कि क्यों यार आप इसको क्यों ज्वाइन करोगे, ऐसा क्या बेनिफिट है। यहाँ पर बेनिफिट आता है कि आपको यहाँ पर ट्रेन करा जाएगा, आप यहाँ पर सीख रहे होगे काफी सारी technologies, for example full stack web development में जैसी चीजें आती हैं, रिएक्ट, पाइथन, डीजेंगो, आप टाइप स्क्रिप्ट जैसी चीजों को सीख रहे होगे। फिर उनको सीखने के बाद आप अपने internship प्रोग्राम में इनको अप्लाई करोगे कुछ ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर बनाने में, कुछ फुल स्टैक डेवलपमेंट करने में। तो ये ऐसी चीज होती है जहां पर कि आपको लर्निंग भी बहुत वर्ल्ड क्लास मिलने वाली है। उसी तरह से उस नॉलेज को अप्लाई करने के लिए भी आपको एक कंप्लीट करिकुलम मिलने वाला है जो कि internship का आपका टाइम रहने वाला है। तो ये प्रोग्राम आपके लिए, अगर आपको इंटरेस्ट है सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में, फुल स्टैक वेब डेवलपमेंट में और आप ओपन सोर्स कोडिंग करना चाहते हो, तो बहुत ज्यादा अमेजिंग आपके लिए रहने वाला है, आपको बहुत मजा आएगा इस प्रोग्राम में। तो दोस्तों और देखते हैं और क्या क्या डिटेल्स अवेलेबल है। यहाँ पर लिखा है कि ये कोर्स में कौन कौन एनरोल करवा सकता है। इस फेलोशिप में अप्लाई करने के लिए यार आपकी क्या एजुकेशनल रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। यहाँ पर देखो बोला गया है कि या तो आप एक करंटली अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट हो जो कि अपनी पढ़ाई परस्यू कर रहा है, या फिर अगर आप एक पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट हो इंडिया के किसी भी इंस्टीट्यूट में तो आप यहाँ पर रजिस्टर कर सकते हो। साथ ही में यार एक चीज और मेंशन करी गई है कि आपको कुछ ना कुछ प्रोग्रामिंग का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, साथ ही में आपको प्रोग्रामिंग का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, क्योंकि यार इसकी पूरा ही through out the process requirement पड़ने वाली है। और अगर आपको प्रोग्रामिंग में इंटरेस्ट है, कोड करना पसंद है, तभी यार आपके लिए प्रोग्राम बेनिफिशियल रह सकता है, तभी आपको मजा आएगा, अदरवाइज आपके लिए प्रोग्राम नहीं है अगर आपको कोडिंग या फिर टेक्निकल चीजों में इंटरेस्ट नहीं रहता तो। फिर उसके बाद लिखा है कि इसकी डेट्स क्या रहने वाली है, क्या इसकी टाइमलाइन होने वाली है। तो जो इस प्रोग्राम में जो ट्रेनिंग वाला टाइम है वो स्टार्ट होने वाला है 7 जनवरी 2022 से लेकर 8 अप्रैल 2022। तो दोस्तों ये सिर्फ ट्रेनिंग की टाइमलाइन है, मैं आपको अभी बाकी टाइमलाइन भी बताऊंगा। आपको जो रजिस्ट्रेशन करवाना है उसके लास्ट डेट क्या है, रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। उसके अलावा जो ट्रेनिंग के बाद अगर आप सक्सेसफुल ट्रेनिंग कंप्लीट करते हो तो आपको जो internship है वो कब से स्टार्ट होने वाली है, कब तक जाने वाली है, इन सभी के बारे में भी मैं अभी आपको सारी कंप्लीट टाइमलाइंस बता दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पर इसके अलावा बोला गया है कि आप जो यहाँ पर एफर्ट देने वाले हो वो ज्यादा एफर्ट नहीं होने वाला, सिर्फ आपको एक हफ्ते में 12 घंटे का एफर्ट देना। तो मतलब एक दिन में अप्रोक्सीमेटली अगर आप 2 से 2.5 घंटा देते हो तो आपके लिए मोर देन इनफ रहने वाला है। और इसके अलावा यहाँ पर आप 2 घंटे देके अपना कुछ पढ़ाई कर रहे होगे, लेकिन इसके अलावा कुछ और टास्क भी रह सकते हैं, वो यहाँ पर मेंशन है। और बाकी डिटेल तो आपको यार प्रोग्राम में ही पता चलेंगी। इसके अलावा यहाँ पर जो फॉर्मेट बोला गया है वो फॉर्मेट बोला गया है कि ये सेल्फ पेस्ड वाला प्रोग्राम रहने वाला है, लेकिन यहाँ पर कुछ कंप्लीट करने के लिए डेडलाइंस होंगी असाइनमेंट्स की, तो वो थोड़ा बहुत अपना टाइमलाइन के साथ आपको चलना पड़ेगा। एंड आपको यहाँ पर मेंटरशिप मिलने वाली है और जो स्टैक, जो टेक्नोलॉजी स्टैक है जिस पर आप काम करोगे वो क्या क्या रहने वाला है। आप काम करोगे पाइथन पर और पाइथन का फ्रेमवर्क जो कि डीजैंगो, आप उस पर काम करोगे। साथ ही में आप रिएक्ट पर, टाइप स्क्रिप्ट पर, इन सब चीजों पर काम कर रहे होगे। और एक बात और बता देता हूं कि अगर आपको प्रोग्रामिंग आती है तो भी इनफ है। अगर आपको इनका किसी भी टेक्नोलॉजी का प्रायर एक्सपीरियंस नहीं है तो उसका कोई इशू नहीं है। ये जितनी भी चीजें होंगी आपको ट्रेनिंग के टाइम पर सब कुछ सिखाया जाएगा, तो आपको उसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको पहले से ही आता है तो सही बता रहा हूँ, झूठ बोलने की बात नहीं है, ये पहले आपको ज्यादा एज देने वाला है apart from other student, because इस प्रोग्राम की जो मेन चीज हो जाती है वो ये है कि इंडिया में से सिर्फ 40 स्टूडेंट को ही इस प्रोग्राम में पिक करा जाएगा और उनको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ये पूरे प्रोग्राम में एनरोल करवाया जाएगा। तो इसके लिए आपकी टेक्निकल नॉलेज, आपकी टेक्निकल एक्सपर्टीज काफ़ी अच्छी होनी ज़रूरी है। तो अगर आपको एक्सपीरियंस है, आप कोडिंग करते रहते हो तो गिटहब पर अपना कोड अपलोड करा करो, because आगे मैं भी आपको बताऊंगा कि जो आप फॉर्म फिल करने वाले हो वहां पर आपको अपने गिटहब की और आपने अगर आज तक कोई टेक्निकल एप्लीकेशन बनाई है, कोई वेबसाइट, कोई मोबाइल ऐप या फिर कुछ भी ऐसा अगर आपने बनाया है तो वो भी आज आपके काफ़ी ज़्यादा काम में आने वाला है। और इसके अलावा दोस्तों आप अगर इस प्रोग्राम में एनरोल करवाते हैं और आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट aicte की तरफ से मिलने वाला है। उसके अलावा कॉस्ट का फिर से बताया गया कि कॉस्ट बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहने वाला है। और यहाँ पर एक चीज़ और बताई गई है जिसके बारे में मैं अभी बोलने ही वाला था कि यहाँ बोला गया कि why should I apply early. So दोस्तों यहाँ पर बोला गया कि आप जल्दी जल्दी क्यों अप्लाई करेंगे। दोस्तों यहाँ पर जो सीट्स है वो बहुत ही लिमिटेड है, तो अगर वो लिमिट रीच हो जाती है, वो लिमिट कंप्लीट हो जाती है तो उसके बाद आप यहाँ पर अप्लाई नहीं करवा पाएंगे, उसके बाद ये चांस खत्म हो जाएगा। तो जितना जल्दी हो सके इस वीडियो के बाद सबसे पहले जाके अप्लाई कर लेना। सो दोस्तों अब मैंने आपके सामने स्क्रीन पर प्रेजेंट कर दिया कंप्लीट टाइमलाइन जो इस पूरे प्रोग्राम की चलने वाली है। आप वीडियो को इस समय पॉज करके इसको गो थ्रू कर सकते हो। हम आगे मूव करते हैं और देखते हैं कि यार आपको इस प्रोग्राम में, इस फेलोशिप प्रोग्राम में अप्लाई कैसे करना है। सो दोस्तों यहाँ पर जब स्क्रीन पर आएंगे तो आपको एक बटन दिख जाएगा जहां पर लिखा है apply for the fellowship program, और जैसे ही आप इस बटन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरह का एक पेज ओपन हो जाएगा जहां पर सबसे पहले आपको बोला जाएगा कि आप अपनी ईमेल आईडी एंटर करो। जैसे ही आप अपनी ईमेल आईडी को एंटर करोगे और नेक्स्ट पर क्लिक करोगे आपके सामने ये मैसेज आ जाएगा जहां पर बोला जाएगा कि आपकी इस ईमेल आईडी पर एक लिंक भेजा गया है जिसको क्लिक करके आपको अपनी ईमेल आईडी कंफर्म करनी है। तो अब आपको अपने ईमेल आईडी पर जाना पड़ेगा और आपको कुछ इस तरह का यहाँ पर एक मैसेज देखने के लिए मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म वाले लिंक पर क्लिक करना है। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे then आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा जहां पर आपको कंप्लीट फॉर्म देखने के लिए मिल जाएगा और इसको फिल करके आपको अपना एनरोलमेंट कंप्लीट करना रहेगा। सो दोस्तों आप देख सकते हो, मैं आपको स्क्रॉल करके पूरा फॉर्म दिखा देता हूं कि क्या क्या चीजें हैं। देखो सबसे पहले बिल्कुल बेसिक चीजें कि आपको अपना नाम बताना है, date of birth, mobile number वाली चीजें। फिर आपको कुछ अपनी एजुकेशनल डिटेल्स बतानी है कि आप अभी क्या परस्यू कर रहे हो, पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर अंडर ग्रेजुएशन कौन सी स्ट्रीम में कर रहे हो। Then उसके बाद आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन पूछा जाएगा कि यार आपके पास मोबाइल है, कंप्यूटर है, इंटरनेट कनेक्टिविटी है, साथ ही में आप कितना इंटरेस्ट रखते हो टेक्निकल चीज़ों में, कितना इंटरेस्ट रखते हो प्रोग्रामिंग में, कितने अच्छे हो प्रोग्रामिंग में, आपका गिटहब लिंक क्या है, अगर आप कोडिंग करते हो तो रेगुलर अपना कोड गिटहब पर अपलोड करते हो, आपकी क्या टेक्निकल प्रेजेंस है, वो सब चीज़ें आपको यहाँ पर बतानी पड़ेंगी। साथ ही में आपने आज तक कोई वेबसाइट, कोई मोबाइल एप्लीकेशन क्रिएट करी है तो उसका लिंक भी आप दे सकते हो। तो ये सब कुछ डिटेल्स हो जाती हैं। इसी तरह से आपको ये कंप्लीट फॉर्म अपने हिसाब से फिल करना है और यार इस फॉर्म को जितना अच्छा हो सके उतना अच्छा फिल करना, because ये फॉर्म ही आपको यहाँ पर रिप्रेजेंट करने वाला है। अगर आपकी प्रोफाइल बढ़िया लगती है उनको तभी आप यहाँ पर सेलेक्ट हो पाओगे और आपको ये चांस मिलने वाला है कि आप इंडिया में से 40 स्टूडेंट्स के अंदर आओगे और इस internship प्लस ट्रेनिंग प्रोग्राम में आप बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस ले सकते हो। दोस्तों अप्लाई करना अगर आपको इंटरेस्ट है, अगर आप अप्लाई करते हो तो नीचे कमेंट में मेरे को लिख के बता देना, जिससे मुझे पता चले कि आपको ये वीडियो काफ़ी बेनिफिशियल लगी और आपको इससे एक हेल्प मिली। साथ ही में दोस्तों अगर आप में से कोई सेलेक्ट होता है तो वो भी आप मेरे को पिंग करके बता सकते हैं, कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही में आप Instagram पर भी मेरे से कनेक्ट कर सकते हैं और Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हो। लिंक आपको सारे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। एंड आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। टिल then मिलते हैं अगली वीडियो में। Stay healthy, stay safe, have a nice day, keep rocking, bye bye.